चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। और हमने प्रॉफिट स्टेटमेंट भी सीख लिया था लगभग। देखिए ध्यान से, एक क्वेश्चन है आपके सामने, इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। सर क्वेश्चन क्या कहता है? Calculate contribution each of the following independent situation. आपने सिर्फ कंट्रीब्यूशन करना है, निकालना है। आपके पास तीन सिचुएशन है, एक, दो और तीन। बुक कौन सी है सर? आपका एम एन अरोड़ा। अब कंट्रीब्यूशन निकालना है पहले केस में। कंट्रीब्यूशन के लिए सबसे पहले तो मैं एक काम करता हूं आपके लिए, एक ही फॉर्मूले को आप ध्यान में रखेंगे तो निकल जाएगा। सबसे पहले आप बताएंगे, याद रखिएगा, sales is equal to variable cost plus fix cost plus profit, और कंट्रीब्यूशन होता है हमारा सेल्स में से माइनस कर देते हैं हम वेरिएबल कॉस्ट। सर इसका मतलब हुआ अगर आप सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट हटा देते हैं तो बचता तो ये दोनों ही है ना, तो एक ये भी हो गया sir, contribution is equal to fix cost plus में प्रॉफिट, है कि नहीं। पहला क्वेश्चन है हमारा कंट्रीब्यूशन बताना है। तो देखिए हमारे पास फिक्स कॉस्ट गिवन है और प्रॉफिट गिवन है, तो कंट्रीब्यूशन क्या आ जाएगा हमारा, इन दोनों को ऐड कर देंगे, यानी तेरह हजार पाँच सौ, यहीं पे मैंने कर दिया। सेकंड क्वेश्चन में वेरिएबल कॉस्ट दे रखा है और सेल्स दे रखा है, तो आपका फॉर्मूला अभी देखिए मैंने यहाँ पे लिख दिया है, क्या होता है, सेल्स माइनस वेरिएबल कॉस्ट। तो यहाँ पे कंट्रीब्यूशन क्या आ जाएगा, ग्यारह हजार माइनस का सात हजार इज इक्वल टू चार हजार रुपये, ठीक है। थर्ड केस में देखते हैं, कहता है कंट्रीब्यूशन पर यूनिट सात रुपये और प्रॉफिट तीन हजार रुपये और ब्रेक इवन पॉइंट दो हजार यूनिट। इस केस में क्या पूछा है इसने, कैलकुलेट कंट्रीब्यूशन, तो कंट्रीब्यूशन पूछा गया है, तो सर कंट्रीब्यूशन पहले ही दे रखा है पर यूनिट, लेकिन हमें बताना है इसे रुपीस के टर्म्स में, ठीक है ना। हमें किस टर्म्स में बताना है इसे, रुपीस के टर्म्स में। तो सर प्रॉफिट हमें पता है, ब्रेक इवन पॉइंट हमें पता है, तो आपको एक ब्रेक इवन पॉइंट का फॉर्मूला याद है, मैंने बताया था ब्रेक इवन पॉइंट क्या बताया था sir, fix cost divided by contribution per unit. तो कंट्रीब्यूशन पर यूनिट ही तो है, हमें ब्रेक इवन पता है कितने यूनिट है, दो हज़ार सर। फिक्स कॉस्ट नहीं पता, लेकिन सीपीयू पता है। सीपीयू कितना है सर आपका? सीपीयू आपका सात है। तो यहाँ पे आप इजीली क्या निकाल पाओगे? फिक्स कॉस्ट आ गया चौदह हज़ार। तो आपको दो चीज़ें मिल गई, देखिए फिक्स कॉस्ट आपको पता है, फिक्स कॉस्ट था आपका चौदह हज़ार और इसके साथ साथ आपको प्रॉफिट पता है क्वेश्चन में, और प्रॉफिट कितने का था सर? तीन हज़ार का। तो दोनों को जोड़ देंगे तो क्या आ जाएगा? कंट्रीब्यूशन सत्रह हज़ार रुपये। क्वेश्चन नंबर वन आपकी किताब का डन। किसी को डाउट है तो बताइए। क्वेश्चन नंबर वन में डाउट बताइए, साक्षी, वंशिका या जितने बच्चे भी लाइव हैं, अगर किसी को डाउट है तो बताइए क्वेश्चन नंबर वन में। तनु, डाउट है तो बताएँ। नो डाउट। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। एक और क्वेश्चन आपके लिए। क्वेश्चन नंबर आ जाते हैं टू। बुक्स ले लेनी है आपने, ठीक है ना? ऑल्दो मैं पीडीएफ दे दूंगा, लेकिन आपको बुक्स लेके चलना है। ज़्यादा महंगी भी बुक नहीं है और बुक से फिर पढ़ाई अच्छी हो जाती है। चलिए अगले पॉइंट पे चलते हैं सर। कहता है calculate pv ratio each of the following independent situation. मतलब पांच केसेस में आपको pv रेशियो निकालना है। pv रेशियो क्या होता है सर? प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो। मैंने कहा था ना इसका स्टैंडर्ड नाम है pv रेशियो। फॉर्मूला क्या होता है इसका? कंट्रीब्यूशन अपॉन में सेल्स इनटू हंड्रेड। एक तो ये फॉर्मूला है सर इसका। दूसरा फॉर्मूला क्या है हमारा? पीवीआर लिख रहे हैं, ठीक है। दूसरा फॉर्मूला इसके अंदर अप्लाई हो जाएगा सेल्स, या फिर हम कह सकते हैं हंड्रेड माइनस में वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज। एक और फॉर्मूला लिखा था सर, क्या लिखा था? PVR is equal to change, change in profit divided by change in sales, ये लिखा था, ठीक है ना। चलिए पहले क्वेश्चन के हिसाब से देखते हैं हमारा क्या क्या गिवन है। वेरिएबल कॉस्ट गिवन है और कंट्रीब्यूशन गिवन है। आपको कहता है सर वेरिएबल कॉस्ट कितने गिवन है, 60, और कंट्रीब्यूशन कितने गिवन है, 40। दिमाग लगाइएगा आप, अगर हमें वीसी पता है 60 और कंट्रीब्यूशन पता है कितने हैं हमारे 40, तो सेल्स का फॉर्मूला ओपन करिए। सेल्स क्या कहता है सर, सेल्स कहता है हमारा वीसी प्लस एफसी और प्लस प्रॉफिट। और साथ के साथ यहाँ पे इससे ये भी प्रूफ होता है कि अगर हम इन दोनों को मिला दें, इन दोनों को, तो ये बनता है कंट्रीब्यूशन। तो इसका मतलब सर वेरिएबल कॉस्ट और प्लस कर दें हम कंट्रीब्यूशन, तो क्या बनेगा हमारा, सेल्स बन जाएगा। इसलिए तो यहाँ मैंने कहा 100 में से वीसी परसेंटेज माइनस करिए। पहले क्वेश्चन में सिचुएशन यही है, वीसी पता है, कंट्रीब्यूशन पता है, तो यहाँ पे हम इजीली सेल्स निकाल पाएंगे। तो अगर मैं क्वेश्चन में बात करूं सर सेल्स की, तो सेल्स इज हेयर, सेल्स कितने का है, 100 रुपीज का। कैसे सर, 40 प्लस 60 या 60 प्लस 40 जो भी बोलो, सेल्स भी पता चल गया। फॉर्मूला ये लगाएंगे कंट्रीब्यूशन अपॉन में सेल्स, तो हमें सेल्स भी पता है, कंट्रीब्यूशन भी पता है। कंट्रीब्यूशन कितने का है सर, कंट्रीब्यूशन है 40 का, सेल्स कितने का है 100 का, इनटू में 100 करेंगे, पहला जवाब आ गया हमारा 40%, ठीक है, पहला जवाब आ गया 40%। चलिए सेकेंड पॉइंट, सेल्स हमारा 20 है, वेरिएबल कॉस्ट हमारा 15 है। तो अगेन हम क्या करेंगे, सबसे पहले कंट्रीब्यूशन निकाल लेंगे। क्या होगा, सेल्स माइनस वीसी। सर ये सेल्स दे रखा है हमें 20 माइनस में 15, दैट इज 5। तो पीवीआर क्या आ जाएगा यहाँ पे, सिंपल सी बात है 5 डिवाइडेड बाय 20। जिसको समझ में ना आए पूछ लें वो। तो कितने परसेंट बनता है, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, यानी 25%। चलिए दूसरा भी डन हो गया। तीसरे पे आते हैं, ratio of variable cost. Variable cost दे दिया 84%, मैंने देखो लिखा था ना, ratio of variable cost 84% बन गया हमारा। तो अगर रेशियो ऑफ वेरिएबल कॉस्ट हमारा 84% है तो ऐसे सिचुएशन में क्या आएगा, चलिए पीवीआर, पीवीआर आएगा 100 माइनस में 84 है, तो सिर्फ 84 ही लिखना है आपने, परसेंटेज नहीं लिखना। तो ये आएगा 16%, तो ये आ जाएगा हमारा 16%।
सिक्सटीन परसेंट। आ जाते हैं इसके बाद fifth part, fourth part sorry. Profit दे रखा है हमें पाँच हजार और सेल्स दे रखा है हमें पच्चीस हजार और फिक्स कॉस्ट दे रखा है आठ हजार। समझ रहे हैं सारी चीज़ों को आप, बहुत सिंपल सिंपल चीज़ें, बेसिक बेसिक। इसके बाद एडवांस क्वेश्चन पे जाएंगे। सर प्रॉफिट है पाँच, सेल्स है पच्चीस और फिक्स कॉस्ट है, तो फिर से पीवीआर कैसे निकालेंगे? सर पीवीआर कैसे निकालोगे? फॉर्मूला तो वही लगाओगे आप, सेल्स अपॉन में कंट्रीब्यूशन इनटू में हंड्रेड लगाओगे। यहाँ पे सेल्स तो क्वेश्चन में गिवन है सर, आ, मैंने उल्टा कर दिया है ना, उल्टा कर दिया, कंट्रीब्यूशन अपॉन सेल्स होता है, contribution upon sales, contribution upon में सेल्स इनटू में हंड्रेड। सर कंट्रीब्यूशन कितना है सर यहाँ पे? कंट्रीब्यूशन नहीं पता, लेकिन आपको अच्छे से पता है कि प्रॉफिट प्लस फिक्स कॉस्ट कर देंगे, कंट्रीब्यूशन आ जाएगा। तो तेरह हज़ार, तेरह हज़ार डिवाइडेड बाई कितना करना है हमें, पच्चीस हज़ार, और पच्चीस हज़ार डिवाइड करते ही हमें रिजल्ट मिल जाएगा, जो कि क्या आएगा कैलकुलेटर पे देखते हैं। ये तो भाई कैलकुलेटर तो है नहीं, चलो आप बताओ फटाफट से, जो लाइव क्लास में बच्चे हैं वो बताएं। थ्री ज़ीरो से थ्री ज़ीरो कैंसिल, और करो भाई कैलकुलेट, ये आ गया हमारा तेरह सौ डिवाइडेड बाय पच्चीस। सॉल्व करिए इसको, तो ये आ जाएगा हमारा चार अड़सठ परसेंट, अड़सठ परसेंट। ठीक है ना, चेक करते रहिएगा, मैंने डायरेक्ट निकाल दिया है। फिफ्थ पार्ट और लास्ट, ईयर वन सेल्स दे रखा है और टोटल कॉस्ट दे रखा है। सर टोटल कॉस्ट पता है क्या होता है? वेरिएबल कॉस्ट प्लस में fix cost is equal to total cost. तो आपको सेल्स दे रखा है, टोटल कॉस्ट दे रखा है, और ईयर टू का अगेन आपको क्या कर रखा है इसने, सेल्स दे दिया और टोटल कॉस्ट दे दिया है। ठीक है, सेल्स दे दिया और टोटल कॉस्ट दे दिया। तो अब एक और फॉर्मूला लिखा था कंट्रीब्यूशन का, याद है? याद है या नहीं है? चलिए इसको ऊपर करके नीचे लिखते हैं।
आप बताएं कौन सा फॉर्मूला लगेगा भाई जो लाइव क्लास में है, क्योंकि मैं इस टाइम पे सिर्फ लाइव क्लास ले रहा हूँ, सिर्फ स्पेशली आप लोगों के लिए आया हूँ, तो प्लीज़ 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 आप भी जवाब दें, इसमें कौन सा फॉर्मूला लगेगा, दिमाग लगा के बताएं, मैं आपका ही इंतज़ार कर रहा हूँ। बताइए कौन सा फॉर्मूला लगने वाला है। ओके, 52% होगा। हाँ ठीक बोला, बिल्कुल ठीक बोला, कैलकुलेटर आपके पास है इसलिए 52%। अब बताइए फिफ्थ पार्ट में कौन सा फॉर्मूला लगने वाला है। वंशिका 52, साक्षी 52। आप बताइए फिफ्थ पार्ट में कौन से लगने वाला है, बताइए। अभी बेसिक बेसिक कॉन्सेप्ट बिल्डअप कर रहे हैं हम इस चैप्टर का। फिफ्थ पार्ट आपको दिख रहा है ना, फिफ्थ पार्ट यहाँ तक है। इसके अंदर ईयर वन का सेल्स पता है और ईयर टू का सेल्स पता है। बताइए। चलिए सर, इसके अंदर फॉर्मूला लगेगा, फॉर्मूला लगेगा पीवीआर का एक और फॉर्मेट लिखा था ना, कौन सा लगेगा सर, दिखा देते हैं एक बार आप। ये रहा पीवीआर का ये वाला फॉर्मूला, इस पे अप्लाई हो जाएगा। चेंज इन प्रॉफिट अपॉन में चेंज इन सेल्स। आप समझे नहीं थे बात को, तो change in profit upon change in sales से कैसे आएगा वो देख लेते हैं सर। क्योंकि हमें ना टोटल कॉस्ट पता है, और अगर मैं सेल्स को डिफाइन करूँ ना, इसके नीचे करेंगे इसको, ठीक है ना। अगर मैं सेल्स को डिफाइन करूँ ना तो सर सेल्स क्या होता है, is equal to fix cost plus variable cost plus profit, ठीक है। और आप बड़े ही ध्यान से देखें तो इन दोनों कॉस्ट को मिला दिया जाए तो बनता है टोटल कॉस्ट। अगर सेल्स में से मैं टोटल कॉस्ट माइनस करूं तो अकेला बच जाएगा क्या, प्रॉफिट। तो हम दोनों ही केस के अंदर, केस वन केस टू में प्रॉफिट तो निकाल पा रहे हैं। तो ईयर वन के अंदर, ईयर वन के अंदर प्रॉफिट क्या होगा, सेल्स माइनस में टीसी, तो कोई गलत बात नहीं होगी। तो सर यहाँ पे सेल्स दे रखा है पचास हजार माइनस चालीस हजार, पचास हजार माइनस चालीस हजार, that is ten thousand rupees. इसके बाद आ जाते हैं ईयर टू। ईयर टू में फॉर्मूला नहीं लिख रहा, सेम कर लेते हैं। क्या निकाला है हमने ये सर, ये निकाला है हमने प्रॉफिट, ईयर टू का प्रॉफिट।
ईयर टू का प्रॉफिट सर ईयर टू का प्रॉफिट होगा, क्या होगा? साठ माइनस पैंतालीस, साठ माइनस पैंतालीस, तो ये बचे पंद्रह। तो सर आपको अगर ध्यान से देखो तो ईयर वन, वन का आपको सेल्स पता है एंड प्रॉफिट भी पता है। सेम देखो ईयर टू का आपको सेल्स भी पता है और प्रॉफिट भी पता है। सर देख लेते हैं, ईयर वन में सेल्स पचास हजार, ईयर टू का मैं थोड़ा लंबा कर रहा हूँ, आप शॉर्टकट्स भी कर सकते हैं। ईयर वन का प्रॉफिट दस हजार, ईयर वन का सेल्स साठ हजार, ईयर सॉरी टू का, और टू का प्रॉफिट निकाला हमने, कहाँ निकाला जी? पंद्रह हजार। तो आप इसकी मदद से चेंज इन सेल भी निकाल सकते हैं और चेंज इन प्रॉफिट भी निकाल सकते हैं। तो दस से पंद्रह हुआ तो चेंज इन प्रॉफिट कितना हुआ सर? चेंज इन प्रॉफिट की अगर हम बात करें तो चेंज इन प्रॉफिट हुआ सर पाँच हजार। सर चेंज इन सेल्स की बात करें तो चेंज इन सेल्स कितने हुए सर? पचास से साठ, दस हजार। फॉर्मूला रख दीजिए, पाँच हजार डिवाइडेड बाय दस हजार, क्या था? Change in profit into change in sales into में हंड्रेड। तो सॉल्व कर लेते हैं सर इसको, चार जीरो से चार जीरो से दो जीरो और दो जीरो कैंसिल, जवाब आ गया सर हमारा पचास प्रतिशत। आपको एक ही जगह सारी चीज़ें दिखा दी जाती हैं। ये लीजिए सर, कोई दिक्कत? विजुअल भी हो गया एक जगह सारा, कोई परेशानी बताइए, डाउट इसमें? सर टोटल कॉस्ट से प्रॉफिट निकालेंगे देन कंट्रीब्यूशन। साक्षी यहाँ कंट्रीब्यूशन की तो हमें कोई आवश्यकता ही नहीं पड़ी थी, है ना, क्योंकि फॉर्मूला दूसरा लग गया यहाँ पे। क्यों? यहाँ कंट्रीब्यूशन की तो कोई जरूरत पड़ी ही नहीं, फॉर्मूला दूसरा लग गया। कोई डाउट है तो बताइए। साक्षी का कोई डाउट नहीं, चलिए।